हेलो फ्रेंड्स वेलकम बैक टो माई वीडियो आज मैं आपको अपना ये रेट एमरेलिस लीली दिखा रही हूँ यह कितना खुबसूरत इसका फ्लावर है यह वाइट फ्लावर की तो मैं पहले ही वीडियो बना चुकी हूँ और यह यह रेड है देखिए यह मेरा हाइब्र है इसी के एक दूसरी यह वाराइटी है देखिए इसके फ्लावर जो है और छोटे होते हैं और यह बहुत है Dog इसमें बहुत सारे बनते है उसमें काफी फ्लावर आते हैं कि को Services का कलर थोड़ा सा सब्सक्राइब टाइप का है और फ्लावर भी छोटे-छोटे होते हैं और यह कितना खुबसूरत इसका ब्राइट कलर है वाइट एमरेल्स लीली पर मैं पहली वीडियो बना चुकी हूँ और यह रेड जो मेरे गार्डेन में अब खिलना शुरू हुए है इसकी कोई खास केर की जरूरत नही बनते रहते हैं आप उनको अलग करते रहें और देखें मैंने कई सारे प्लांट तयार कर लिये हैं मेरे पास लीली के काफी प्लांट हो गया है और जब यह एक साथ खुलते हैं तो आपके गार्डेन को बहुत खुबसूरत बना देते हैं इसको ओवर वार्टिंग तो बिल्कुल पसंद नहीं है और सेंडी स्वाइल में यह बहुत अच्छा है ग्रो करता है क्योंकि इसके बल्ग को बनने में आसानी होती है और थोड़ा सा गोबर की खाद और सेंड और मिट्टी लगा के लगा दीजिए तो यह आपके गार्डेन म करते हैं कि बहुत अच्छी तरह से यह होगा पूरे साल इसकी यह ग्रीन लीफ ऐसी रहती है रहती है कि ग्रीन ग्रीन जे देखने में अच्छी लगती है और मगर इसके फ्लावर जो है वह एस प्रिंग से वह सब्टेज़न से स्टार्ट होते हैं और में तक आते रहते हैं इस ड्राइर्ट और इनडरीक्ट सज्ट दोनों दोने ही आसानी से ग्रोह कर जाता है इसको कोई खास परकने पड़ता है बस इसको उवर वाटिंग बिलकुल मद करिए वरना इसके बल्ब जो है वो खराब हो इसके फ्लावर जो बड़े-बड़े होते हैं वह बहुत ही अच्छे लगते हैं और हमारे गार्डेन को तो खुबसूरत बनाई देता है आप लोग भी अपने गार्डेन में इसको जरूर एट करिए विंटर के बाद समर सीजन में लीली का फ्लावर तो और यह बहुत ही अच प्लावर चोटे हैं वैसे इसके बहुत सारी कलर शेड और साइज आते हैं अच्छा फ्रेंड्स है ओके लावीज आफीज